आप सभी को मेरा नमस्कार, मैं डाक्टर कमलेश कुमार महर, पहलवान गुरुदीन, विधी महा विध्याल अपनारी, ललितपुर के विधी विभाग का विभागा द्यक्ष, आज आप लोगों की समझ एक नए वीडियो के साथ उपस दितुमें, आज की इस वीडियो में हम समबैवार के भाग होने वाले तथ्यों की सुसंगति, इससे पहले कि मैं अपना वैक्ष्यान प्रारम करूं, किरपया इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इवाँ अपने दोस्तों पर सेयर करें, तो आईए जानते हैं रैस जैस्टे का सिद्धान, साक्ष विदी का अकार उन नियमों का प्रतिपादन करना है, जिनके द्वारा नियाले के समच्छ तथ्य साबित और नसाबित किये जाते हैं, किसी तथ्य को साबित करने के लिए जो प्रक्रिया अपनाई जा सकती है, उसके नियम साक्ष विदी द्वारा तै किये जाते हैं साक्ष्य विदी अपने आब में अत्यन्त महत्मून विदी है। समझ भारत की नयए प्रकरिया भारती साक्ष्य दिनियम 872 की बुनियात पर तुकी हुई है। साक्ष्य दिनियम अपरादिक तथा सिविल ढूनों प्रकार की विदियो में निर्णायत-भुमी का निभाता है। इस साक्ष्य दिनियम के माध्यम से ही तैय किया जाता है की शबूत को स्युकार किया या नहीं। क्या होता है सबुतकभार जानिए साक्ष अधिनियम की खाज़ बात है अधिनियम को बनाने का उद्देश साक्षियों के संबन में सहिता बद्विधी का निर्मान करना है जिसके माध्यम से मूल बुधी के सिध्धानतों तक पहुँचा जा सके इस साक्च अधिनियम के माध्यम से ही जो इतने सारे अधिनियम बनाए गए हैं उनके लक्ष तक पहुँचा जाता है कोई भी कारवाई या अभियोजन चलाया जाता है अभियोजन हुन रूप से इस अधिनियम पर ही अधारित होता है बिना साक्षा दिनियम के अभियोजन चलाने की कल्पना भी नहीं की जा सकती तता किसी भी सिविल राइट्स को बरकरार नहीं रखा जा सकता साक्षा दिनियम 872 अपने निर्माण से आज तक सबसे कम संसोजित किया गया है साक्षा दिनियम में क्या है रेज जेस्टे का सिध्धान इसके मिसें जाने को है साक्षा दिनियम साक्षा दिनियम 872 की धारा 6 के अंतरगल लागू किया गया है साक्ष्हधनियम、 82, कि धर अच्छे कि अनुसार एक ही सम्भेवार के भाग होने वाले तत्यों कि सुसंगति र्था जो तत्य विभाधक ना होते हुए भी किसी विभाधक तत्य से उस प्रकार संसक्त है या जुड़े हुए वह एक ही समवैवार के भाग हैं वह तत्य शुसंगत इंच चाहे वह उसी समय और स्थान पर या विभिन्य समय और स्थान पर घटित हुए हूं। साक्छ दिनियम की यहां धारा बताती है कि कोई तत्य विवादक ना होकर भी यदि किसी एक वैवार का हिस्सा है तो सुसंगत माने जा सकते हैं सब्द रेज़ जैस्टे का साब्दिक अर्थ है संबंदित तत्य अर्थात ऐसे तत्य जो एक ही संब्वार के भाग माने जाते हैं जैसे किसी भी घटना के लिए अलग अलग तत्य होते हैं ये तत्य किसी एक संब्वार का हिस्सा होते हैं ये सब आपस में जुड़ते हैं और कोई एक संब्वार को जन दीते हैं इस बात को इस तरलुदारन के मादिम से समझा जा सकता है जैसे राम ने एक तलवार स्याम से खरीदी खरीदने के बाद उसने इस तलवार से धर्मेंद की हत्या कारित की राम तलवार खरीद ने किसी अन्य स्थान गया वहां से तलवार खरीद कर लाया किसी अन्य स्थान पर उसने धर्मेंद की हत्या की धर्मेंद की हत्या राम दौरा उसी तलवार से की गई जिस तलवार को उसने स्याम से कुछ रुपयों में किसी प्रतिफल के बदले खरीदा था। स्याम से तलवार खरीदने स्याम के नगर जाना। उसके बदले स्याम को प्रतिफल देना। किसी अन्य स्थान पर जाकर धर्वेंद की हत्या कारिद करना। यह सब कुछ सुसंगत तत्य है इन सभी का केवल एक ही लक्ष है इससे यहाँ सभी एक ही समवैवार के भाग है तथा सब तत्य मिलकर किसी एक लक्ष को भीदना चाहते है एक समवैवार धर्मेंद्र की हत्या कारित करना है राम का स contrat करना वे क्लोग की यहाँ तो सिद्ड नहीं करता कि राम दौरा धर्मेंद्र की हत्या की गई है परन्तु यह सिद्ड जरूर करता है कि राम का तलौर खरिदने का कारण किसी वेक्ति को छथी कारित दरना ही था क्योंकि तलवार का क्रै करना भारत की सीमाओं के भीतर अपराद है रामदौरा ऐसा अपराद कारित किया गया उसने तलवार खरीदी थी इसका आसा या था कि वहा किसी को छती पहुचाना चाहता था इस धारा का सिद्धान्त या है कि जब कोई संभावार जैसे कि कोई संभीदा या अपराद विवादक तत्थे हो तो प्रते कैसे तत्थे का साक्ष दिया जाता है जो उसी संभावार का भाग है रेज जेस्टे सब्द भारती साक्षा दिनियम की धारचे में प्रयोग नहीं किये गये हैं कारण यह है कि यहां सिद्दान्त अनिश्ची तक जन्म देता है यहां सब्द लेटिंग भासा के हैं उनके साब्दिक अर्थ हैं जो काम किया गया है जब अंग्रेजी में अनुवात किया जाए तो अर्थ यह होगा ऐसे कथन तथा कार जो किसी संभयवार के साथ हुए है जो मामले नियाले के सामने आते हैं उनमें कोई ना कोई घटना चीपी रहती है प्रते घटना से जुड़े कुछ कार या लोग तथा कुछ कथन ऐसे होते हैं जिन का कार या कथन जिन से संभैवार की प्रकति का कुछ प्रकास पढ़ता है या जो उसके सही रूप को दर्शाता है उसे संभैवार का भाग कहा जाता है इसका साक्ष दिया जा सकता है अर्थात राम ने कोई तलवार स्याम से करी दी थी इसका साक्ष दिया जा सकता है इस सिध्धान्त और साक्ष अधिनियां की इस धारा के अंतरगत एक बड़ा महत्पुन मामला है इसे रटन वनाम कुईन का मामला कहा जाता है। इस मामले में एक व्यक्ति पर अपनी पत्नी की हत्यकारोग था। उसका कहना था कि गोली दुरुभटना वस चल गई थी। एक साक्ष यहां था कि अव्यक्ति की पत्नी ने टेलिफॉन मिलाया और आपरेटर लड़की से कहा मुझे प्लीज दीजिये। आपरेटर अभी कुछ भी नहीं कह पाई थी कि इस्तरी जो बहुत तकलिफ से बोल रही थी उसने जल्दी से अपना पता बताया और कॉल बंद हो गया। आपरेटर ने पुलिस को सुचित कर दिया। पुलिस वहां पहुँची और इस्तरी का सब वहां पर पाया। उसके द्वारा टेलिफोन करना और पुलिस मंगाना उसकी हत्य के समवैवार का भाग माना गया। माना गया कि घवरहाट की हालत में उसका टेलिफोन करना उसकी हत्य की आसंका को दरसाता है। यहां गटना दुरगटना वस नहीं थी किसी दुरगटना से पीडित होने वाला वैक्ति सौपन में भी नहीं सोच सकता कि वहां दुरगटना से पहले ही पुलिस को बुला ले रेश जेस्टे के सिध्धांत का यहीं एक लाव है यहां नियाले को पृतिक संव्भवार के सभी आवस्षक अंग ध्यान में लेने की अनुग्या देता है अब हम देखेंगे रेस जेस्टे में कथन का महत्व अधिमियम की धाराच्य के अंतरगत तथा इस सिध्धान्त के अंतरगत कथन का तैदिक महत्व है सिध्धान्त के अंतरगत यह माना जाता है कि कथन संभैवार से बिल्कुल जुड़ा हुआ होना चाहिए कथन और संभैवार के बीच में इतनी दूरी नहीं होनी चाहिए कि कथन पर विश्वास करने के संसेह होने लगे इस संब्द में जन तेला पी राओ वर्सिस स्टेट आफ आंधर प्रदेश 1996 का मामला है सुप्रीम कोट का इस मामले में एक बस में आग लगा दी गई थी जिसमें कई लोग घायल हुए थे जिनें अस्पताल पहुचाया गया था मजिस्ट्रेट ने इनके कथन लेके इन कथनों को एक ही संब्भवार में नहीं माना गया थूँकि धटना के काफी समय पस्चार ये दर्ज किये गया आरवनाम बेडिंग फिल्ड के मामले में ऐसे कथनों का महत बताया गया है जहां एक खायल महिला कमरे से निकली और निकल कर उसने कहा ओ माई डियर चाची देखिए बेंडिंग फिल्ड ने मेरा क्या हाल किया महिला का गला कटा हुआ था परन्तु इस घटरा के बहुत देर बाद महा कमरे से निकल कर आई और उसमें अपनी चाची को यह कथन कहा नियाले ने इस कथन को ग्रह नहीं माना इस तत को सुसंगत भी नहीं माना कथन घटना से अत्यंत जुला होना चाहिए क्योंकि कोई भी व्यक्ति जब घायल किया जाएगा तो वहां मदद मांगेगा या प्रतिरोद करेगा लेकिन इस घटना में कुछ ऐसा नहीं प्रतीत होता है एक ऐसे ही प्रकरन भारती है उस्तम नियाले का भी है उस प्रकरन को आर एम मलकानी वर्सेस इस्टेट ऑफ महराश्ट का मामला कहते हैं इस प्रकरन में उस्तम ने अलद और निर्नित किया गया है कि जब कोई ऐसी बात्ची चल रही हो जो किसी समभैवार का भाग होने के नाते से सुसंगत है तो यदि उसे ततकाल टेप कर लिया गया हो तो ऐ कैसी टेप सुसंगत होगी यहां रेज जेस्टिक का नियम होगा एक वारदात जिसमें एक महिला बंदूप की खोली से म्रत्यू को प्राप्त हुई उसने घटना के कुछ ही समय पूर्ष चीट कर कहा था कि उसके पास कोई व्यक्ति बंदूप लिये खड़ा था यहां कथन समय के हिसाब से घटना के इतना निकटतम था कि उसे संभवार का भाग माना जावेगा आई होग यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा धन्यवाद